दोस्तों अगर आपका एक गेमिंग चैनल है और आपके उस गेमिंग चैनल का logo कुछ इस तरीके से बोरिंग दिख रहा है तो आप उसे कुछ इस तरीके से इंटरेस्टिंग एंड प्रोफेशनल logo में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, आज मैं इस वीडियो पे इसी टॉपिक पर बात करने वाला हूं। सो इस वीडियो को एक भी स्टेप स्किप नहीं करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना। तो अब चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों आपको अपने प्रोफेशनल gaming logo को क्रिएट करने के लिए दो एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, पहला PicsArt एंड दूसरा pixllab. दोस्तों ये दोनों एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएंगी, वहां से आप इसको डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप इन्हें डाउनलोड करेंगे फिर आपको सबसे पहले PicsArt एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे ओपन करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे सेटिंग को अलाउ करने के लिए बोलेगा। दोस्तों जितने भी अलाउ करने के बोलेगा सबको आपको अलाउ कर देना है। जैसे आप अलाउ करेंगे फिर आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस नज़र आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सर्च का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सिंपल से आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपने चैनल से रिलेटेड यहाँ पर logo को सर्च कर लेना है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ gaming logo, सिंपल सा मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ gaming logo. और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्टिकर्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सिंपल सा मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत ही प्रोफेशनल प्रोफेशनल gaming logo आपके सामने दिखाई दे रहे हैं। अब दोस्तों इन logo में से कोई भी logo को आपको डाउनलोड करना है तो उस logo पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने अप्लाई का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सिंपल से आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके सामने एक नया इंटरफेस नजर आएगा और यहाँ पर आपके सामने बैकग्राउंड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सिंपल से आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। और जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है इरेजर बैकग्राउंड का, सिंपल से आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। और जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपके सामने एक ऐड आएगा, सिंपल से आपको उसको क्लोज कर देना है और इसके बाद में आपके सामने एक नया इंटरफेस नज़र आएगा। अब दोस्तों क्या करना है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस logo को आपको क्या करना है कि ड्रैग करके इसको बड़ा कर देना है, कुछ इस तरीके से इसको बड़ा कर देना है। और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपके सामने सही का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सिंपल से आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे फिर इसके बाद में आपको यहाँ पे एरो का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सिंपल से आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया इंटरफेस नजर आएगा। और दोस्तों यहाँ पर फिर से आपके सामने एक ऐड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सिंपल से आपको यहाँ पे कट कर देना है। और जैसे आप यहाँ पे कट करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सेव का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सिंपल से आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। और जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि save picture on your device का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सिंपल से आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका जो ये logo है वो logo आपके फ़ोन में सेव हो जाएगा। इसके बाद में दोस्तों आपको सेकंड वाला एप्लीकेशन ओपन करना है pixllab, सिंपल से आपको उसे ओपन कर लेना है। जैसे आप उसे ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस नजर आएगा। सिंपल से आपको क्या करना है कि सबसे पहले इस टेक्स्ट वाले ऑप्शन को डिलीट करना है।
तो यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको इस टेक्स्ट को डिलीट कर देना है। अब दोस्तों इसके बैकग्राउंड को चेंज करना है, तो इसके लिए दोस्तों आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ से दोस्तों आपको व्हाइट बैकग्राउंड को यहाँ पे चूज कर लेना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे व्हाइट बैकग्राउंड को चूज कर लेता हूँ और चूज करने के बाद दोस्तों आपको सामने इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शेप्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। सिंपल से आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद इस शेप्स को वहाँ पे दोस्तों रेड कलर में मैं चूज कर लेता हूँ। सिंपल सा मैं रेड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं कुछ ड्रैग करके इस तरीके से इसको बड़ा कर देता हूँ। बड़ा करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि रोटेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ और क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से मैं इसको रोटेट कर देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस नज़र आएगा। अब दोस्तों क्या करना है कि सबसे पहले इंपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे इसके बाद में आपको अपने logo को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है जिस logo को आपने डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो सिंपल सा मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने कुछ इस तरीके से इस logo को डाउनलोड किया था। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं इसको इस तरीके से एडजस्ट कर देता हूँ। अब दोस्तों क्या करना है कि आप अपने चैनल का नाम यहाँ पर देना है। तो सिंपल से आपको यहाँ पे क्या करना है कि ये वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और इसके बाद में टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और दोस्तों इसके बाद में एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों क्या करना है कि अपने चैनल का यहाँ पे नाम देना है। सिंपल सा मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Anil gamer, for example Anil gamer. अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस नज़र आएगा। अब दोस्तों अगर आप इसका फ़ॉन्ट यूज करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको फ़ॉन्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। सिंपल से आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और आपके सामने बहुत सारे फ़ॉन्ट दिखाई दे रहे हैं। आप जिस भी फ़ॉन्ट को यूज करना चाहते हैं सिंपल से आपको उस पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों ओके के बटन पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका जो फ़ॉन्ट है वो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। फिर इसके बाद में आपको स्ट्रोक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसके बाद में आपको अपने हिसाब से यहाँ पे जो भी कलर चाहें उस कलर को यहाँ पे स्ट्रोक दे सकते हैं। और इसके बाद में दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका जो logo है वो किस तरीके से दिखाई देता है, मतलब बहुत ही प्रोफेशनल लगता है। अगर आप इस logo को अपने चैनल पर लगाएंगे और कोई भी बंदा देखेगा तो वो कहेगा कि हाँ भाई ने logo बहुत ही अच्छा क्रिएट किया है। तो दोस्तों आप इस तरीके से अपने किसी भी गेमिंग चैनल का logo क्रिएट कर सकते हैं और इससे अच्छा भी क्रिएट कर सकते हैं अगर आप अपने चैनल के logo पे टाइम देंगे तो। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको अपने वीडियोस के थंबनेल को क्रिएट करना है प्रोफेशनल तरीके से तो उस पर मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, ऊपर आई बटन में उस लिंक को दे दूंगा, वहां से आप उसको देख सकते हैं और अपने वीडियोस के लिए थंबनेल को क्रिएट कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को अभी लाइक कर देना, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना कि ये वीडियो कैसी लगी और अगले किस टॉपिक पर चाहिए। और अगर आप ऐसे यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक के वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना। तब तक के लिए चलते हैं दोस्तों, बाय।